दवनी वसन भागतीन में से ली गई है ये पहली पोयम है दवनी उसके जो कवी है सूर्यकान त्रिपाठी सूर्यकान त्रिपाठी उसको निराला जी भी कहते हैं उसका उपनाम दिया गया है निराला जी निराला जी ने हमें अपने छायावदी कवी होने के कारण उसके कविताओं पर हमें प्रकृती लक्षिय कविता वो ज्यादा लिखी है छायावदी का मतलब होता है प्रकृती लक्षिय कविताओं सुर्यकान त्रिपाठी हमारे सर्वसरिष्ट कवियों में से माने गए है सुर्यकान जी के जीवन में हमेशा उतार चड़ाव आये है सुर्यकान त्रिपाठी के जीवन पहले अपने माता पिता की मृत्यू बाद में अपने माता-पिता के मृत्यू के बाद उसके पत्ने के मृत्यू हुई एक के बाद एक उसके जीवन में दुख आते ही गए है तो कविताओं में भी काफी चीज़ा हमें बताई गई है कि हमें इस कविताओं में बताया गया कि यहां वसंत का मतलब होता है अपने नव जीवन की बाते बताई गई है तो यहां हम देख सकते कि वसंत आने से मतलब हमारे जीवन में चारो तरफ वसंत रुतु आने से मतलब कि अपने जीवन में चारो तरफ हर्याली आने की बात बताई गई है कि जो नव युवान है उसको बताया गया है कि आप अपके कर्तव्य लक्ष पर आगे बढ़ो तो कविता का सार कुछ इस तरह सम बताएंगे कि द्वनी कविता में क कविने प्रकृति के प्रति मानविय समवेदना तथा आशावाद का चित्रण है यह कविता निरासा में डुबे मन को हिमत बंधाने वाली है वशंत आशा का विकास और नव निर्मान का प्रतिक है कवि कहता है अभी अभी तो उसके जीवन में वसंत आता है इसलिए अभी उसके जीवन का अंत नहीं हो सकता वसंत आते ही प्रकृति में सर्वत्र सुन्दरता चा जाती है प्रकृति हरी भरी हो चाती है डालिया कलिया लच चाती है कवि का जीवन भी वसंत का आगमान से बादल बदल गया है वह नींद में से डुबी अलसायों और कलियों को जगान चाहते हैं वह नई पीडियों का नव निर्मान करना चाहते हैं विकास करना चाहते हैं कविता में प्रतिकों का माध्यम इन प्रतिकों के माध्यम से कवी युवा पीडिकों अमर्ता के मार्पक अर्थात महांदा के पत पर चलने की प्रेणा दे रहा है करतव ये करते हुए स् गूर तथे को कवी ने प्रतिकों द्वारा प्रकट किया गया है तो काव्यांस की विस्तृत व्याख्या हम देखेंगे अभी न होगा मेरा अंत अभी अभी ही तो हूँ आया हूँ मेरी वनमी मृदुल वशंत अभी न होगा मेरा अंत हरी हरी है यह पात यहां मुरुदुल का मतलब होता है कोमल, सौफ्ट, पात मतलब पत्ते लेव, गात मतलब सरीर, और स्वपन मतलब सपना, कर मतलब हात, और फेरोंगा मतलब फिराऊंगा, छूलोंगा, और निंद्रित मतलब सोई हुई और हम देख सके, जगा जगा कर, सोई से उठा कर, प्रत्युष मतलब प्रातह सवेरा, प्रत्युष का मतलब होता है प्रातह सवेरा, मनुहर मतलब मन को हर लेने वाला, लुभाने वाला, तो हम देख सकते हैं कि अभी अभी न होगा मेरा अंद, अभी अभी ही तो मैं आया हू मेरी वन में मृदुल वसंत अभी न होगा मेरा अंत हरे हरे ये पात कभी यहां ऐसे बोल रहे है कि मेरा अंत अभी नहीं होने वाला है अभी तो मुझे नव युवानी में काफी कारिय करने है अभी तो मेरे जीवन में वसंत आया है मुझे तो कुछ नव निर्वान और नई पिल्डी को जागरत करना है नई नई पत्तिया वसंत में जैसे आती है वैसे मुझे नव निर्वान के लिए नव विवानों को सोए हुए निंदरित कलियों में से उसको जगाना है मतलब उसके आलस से अत्याज कर उसी कर्टव्य निष्ट बनाने का काम मेरा है इस कविता में युवा पिल्डों को संबोधित करते हुए कवियों करना चाते हैं कवि अपने जीवन में वसंद के सुब आगमान से उत्साही तेवं प्रफलित है जिस प्रकाश शीतरुतु तुशार पात के उपरान प्रकृति में वसंद के आने से चत्रवीत विकास और उलास का वातावरन हो जाता है उसी प्रकाश जीवन निर्मान में युवा वस्ता का विचेश भाग है और हम देख सकते कवी कोमल सरीर वाले युवाओं को स्वप्न में जगाता चाता है वो नीन तता आलेस्त में पड़े युवानों को कर्तव ये पत्थ पर चलने के लिए प्रेम और स्ने की उद्वोधित कर रहा है वसंद की वेला में विकास का उल्लास और नव निर्मान के लिए कवी स्वयम तो उत्सुक है पर युवाओं पिल्डियों को भी उत्सुक बना रहे है इस कविता में युवा पिल्डों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि आपको क्या कहते हैं कि जो कोमर सरीर वाले युवा हो आप स्वप्न में से जागना चाहते हो वो नींद्र तथा आलश्य को डूबे हुए युवा को करतवे पत पर आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इस तरह से हमें कभी कहते हैं कि अभीना होगा मेरा अंत तो यहां हमें निराला जी ने अपनी मन की भाव कविता द्वारा प्रकट किये गए है